सब्सक्राइब हेक्टेक मास्टर यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बैल आइकॉन तो गैट दे लेटेस्ट नोटिफिकेशन ऑफ माई वीडियो हलो एवरिवन एंड वेलकम एक तो माई यूट्यूब चैनल हेक्टेक मास्टर तो काई स्वागत आपका डेली टाइक इसलिए क्या यह हूँ इसलिए आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें चैनल पर सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर देना और हां इन चीजों पर थोड़ा कम ध्यान देना क्योंकि मर्सी इतनी साफस्पाइब होती नहीं है इसलिए चलिए शुरू करते तो लिए उसलिके में अच्छा है कि में इस यह रहे चलता आइक नहीं करता है और अभी रियल्मी इना एक घड़ा चीटी एक कंग को आइफों से रिता बड़ा देया पता नहीं करता है रहें कि अगली अप्रेट से सुफय के चर्व से सुफय वा यूमेन वाइट रोबोट उसका आर्ट वर्क का ऑक्ष्ण था उसका ऑक्ष्ण कंप्लीट हो गया है और रुपीश 5 करोड रुपीश पर उसका ऑक्ष्ण सेल हुआ है तो डिजिटल आर्ट वक बहुत ही अच्छे अच्छे आटक देखने को मिलते हैं और टाइम के साथ साथ और इंप्रेव होते रहेंगे अगली अप्रेट के तरफ से यह बहुत एक पूरी अप्डेट है कि 17 साल की लड़की का यूके में वह उसका आइफोन चार्ज कर रही थे पने बैड के पास में और एक्दम से उसक कि जो बैड शीट उसे फायर कैच कर ली थी और उसके फेस के पर भी स्कार्स आगय थे और उसका फेस्पीर थोड़ा बर्न हो गया है तो यह बहुत ही गलत बात तो एपल को थोड़ा जादा धिहार नहीं है अपने चार्जर्स वगरा पर के ऐसे हाथ से कभी और जादा नह अगली अपडेट निकल के आती है वीवो की तरफ से क्योंकि वीवो ने आज उनकी X60 series लांच कर दी है उसके नदर तीन फोन ही वीवो X60, X60 Pro और X60 Pro प्लस X60 और X60 Pro के अंदर आपको स्टेम्डगन 870 देखने को मिलता है AMOLED स्क्रीन है 120Hz की रिफ्रेश रेट है X60 Pro में आपको कर्व स्क्रीन देखने को मिलती है तोनों के अंदर 48 वह आपका कैमरा है पर आपको X60 Pro में Gimbal Stabilization देखने को मिलती है और X60 के अंदर आपको OIS देखने को मिलती है और इन्होंने एक इनका बड़ा भाय भी लांच कर रहा है X60 Pro प्लस इसके अंदर को Gimbal Stabilization और OIS दोनों रिखने को मिलती है स्क्रीन रिफ्रेश रिफ्रेश रेट है और इनकी प्राइस वह इस पार थोड़ी एग्रेसिव रखी है स्क्रीन उसको मिलत पॉल सकते है वनफलस के कॉम्पिटिशन में रखी है जिनकी प्राइस प्राइस फ्रू की प्राइस स्टाइए बड़ी सिट रॉपिस तो रूजन से हैं एक ही वेद्ट ही लिग्ट प्रो है उसकी प्राइस करब 70,000 से स्टाठ होती है थोड़ से ओवर्प्राइश लगए पर बाकि दो फोन है यह बड़े कॉंप्टिटिव है विएन प्लस के लिए और इनके अंदर आपको डिजिटल रैम का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है अगली अप्डेट है रियल्म के तरफ से कल उन्हें उनका रियल्म 8 और रियल्म पिक्सल का कैमरा चिपका दिया जिसका इतना संस नहीं बनता उस अच्छान को एमोलेड स्क्रीन के उपर हायर रिफ्रेश्ट देना था इस बड़ रेडमी ने उनके रेडमी नोट 10 से बहुत ही अच्छे से दिया है फोन ठीक है आपको इसक्ति आपको 6.45 इंच के सब्सक्राइब के लिए और जाती है करिव 17,000 तक लिए के लिए जो प्रैसिंग स्टाट होती है रियलमी 8 Pro की वह स्टाट होती है 18,000 रूपे से 6GB 128GB लिए और जाती है 20,000 तक 8GB 128GB लिए फोन ठीक है रियलमी के तर से क्योंकि रियलमी ने इस बार ज्याद अच्छा काम करा है या अपनी नंबर सीरीज पर अगली अपडेट है शा उलमी इस फोन को लॉंच करती है और नंग करती है तो किस प्रैस के साथ किस स्पेश्फिकर्ट की दिया ने अगली अप्लेट है यह इक यह संपड़ी कि अच्छी चॉइस हो सकता है अगली अप्डेट है को एलकम ने उनका स्नेपड़कन 780G 5G चिपसेट अनॉंस कर दिया अब तक लोने से और अनॉंस कर रहा है और इसी लिक्स निकर करके आ रहे हैं कि यह सेकेंड क्वार्टर में लॉंस हो सकता है और इस स्नेपड़कन 765G का एक सक्सेसर होगा तो बसका है इस आठीव इस अज़कर लेगे तो लाइक कर देना चैनल अपन है तो सबसक्राइब कर देना और आप 6-5 अधरय एकन को प्रेस कर दिना में रिए इस वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए थैंक यू